Hi everyone, Assalamualaikum, Welcome to my channel Clean Knits छोटी सी वीडियो में आपको बताऊंगे कि डबल क्रोशा कैसे करते हैं सिंगल क्रोशा मेंने सिखाया हुआ है, सिंगल क्रोशा में हम एक चेन स्किप करते हैं डबल क्रोशा में हम टू चेन, दो चेन स्किप करेंगे सबसे पहले क्या करना है, आपने धागे को इस तरह से लपिटना है यार नोवर, and then one, two, three, एक, दो, तीन, तीसरी चेन में से आपने क्या करना है इस तरह से हुक लेके जाना है, और धागा लेकर आएंगे अब आपके पास स्टिचेस बोल लें, लूप बोल लें, फंदे बोल लें आपकी मर्जी है, एक, दो, तीन है सबसे पहले क्या करेंगे, हम धागे को इन दो फंदों में से गुजारेंगे ठीक है, अब ये दो हमारे पास लूप से फंदेंगे, अब फिर से धागे को इन दोनों में से गुजारेंगे ये होगे हमारा डबल क्रोश, अब पहले जब शुरू करते हैं, तभी आपने दो चेन स्किप करनी है, आगे आप नहीं करेंगे अगर आपको पैटर नहीं बोल रहा तो आप क्या करेंगे, फिर से धागा लपेटेंगे और नेक्स्ट चेन में से फिर से इसी तरह धागा लेकर आएंगे, धागा लपेटा, नेक्स्ट चेन में से फिर से धागा लेकी आई, फिर से तीन आपके पास फंदें होंगे, यहा आती हूं धागा इस तरह लपेटा और इस तरह से आपने नेक्स चेन में से धागा लाएंगे और पहले इन दो लूप्स में से निकालेंगे और फिर इन दो में से ये आपका है डबल क्रॉश और भी वीडियो होंगी मेरे चैनल पर देखिएगा जूरू थेंकियो सो मुच प